युहन्ना रचित सुसमचार सोलवा अध्याए ये बाते मैंने तुमसे इसलिए कहीं कि तुम ठोकर न खाओ, वे तुम्हें आराध नालयों में से निकाल देंगे, बरन वे समय आता है कि जो कोई तुम्हें मार डालेगा, वे समझेगा कि मैं परमिश्वर की सेवा करता हूँ और ये है, वे इसलिए करेंगे कि उन्होंने ना पिता को जाना है और ना मुझे जानते हैं, परंत ये बातें मैंने इसलिए तुमसे कहीं कि जब उनका समय आए तो तुम्हें समरन आ जाए, कि मैंने तुमसे पहले ही कह दिया था, और मैंने आराम में तुमसे ये बातें इ तू कहा जाता है, परन्तु मैंने जो ये बातें तुम से कहीं हैं, इसलिए तुम्हारा मन शोक से भर गया, तो भी मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि मेरा जाना तुम्हारे लिए अच्छा है, क्योंकि यदि मैं न जाऊं, तो वेह सहायक तुम्हारे पास न आएगा, परन्तु यदि मैं जाऊंगा तो उसे तुमारे पास भेज दूँगा। और वह आकर संसार को पाप और धर्मिक्ता और न्याई के विश्य में निरुत्तर करेगा। परतु अभी तुम उन्हें sait नहीं सकते। परतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा आएगा, तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा। यूद्य अपनी और से न कहेगा। परतु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा। और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा। वह मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा जो कुछ पिता का है वह सब मेरा है इसलिए मैंने कहा कि वह मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे तब उसके कितने चेलों ने आपस इसमें कहा, यह क्या है, जो वे हमसे कहता है कि थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे, और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे, और यह इसलिए कि मैं पिता के पास जाता हूँ, तब उन्होंने कहा, यह थोड़ी देर जो वे कहता है, क्या बात है, हम नहीं जानते कि क्या कहता है। यिशु ने यह जानकर कि वे मुझसे पूछना चाहते हैं। उनसे कहा क्या तुम आपस में मेरी इस बात के विशे में पूछ पाच करते हो कि थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देखोगे। मैं तुम से सच सच क जब स्त्री जन्ने लगती है, तो उसको शोक होता है, क्योंकि उसकी दुख की घड़ी आपहुची, परंतु जब है बालक जन्म चुकी, तो इस आनन से की जगत में एक मनुष्य उत्पन हुआ, उस संकट को फिर स्मरण नहीं करती, और तुमें भी, अब तो शोक है, परंतु मैं तुमसे फिर मिलूँगा, और तुम्हारे मन में आनन्द होगा, और तुम्हारा आनन्द कोई तुमसे छीन न लेगा, उस दिन तुम मुझसे कुछ न पूछोगे, मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ, यदि पिता से कुछ मांगोगे, तो वह मेरे नाम से तुमें देगा, अब तक तुमने मेरे नाम से कुछ नहीं मांगा, मांगो तो पाओगे ताकि तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए। मैंने ये बातें तुमसे द्रश्टान्तों में कही हैं, परंतु वह समय आता है कि मैं तुमसे द्रश्टान्तों में और फिर नहीं कहूंगा, परंतु खोल कर तुम्हें पिता की विश्य में बताऊंगा उस दिन तुम मेरे नाम से मांगोगे और मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मैं तुम्हारे लिए पिता से बिंती करूँगा क्योंकि पिता तो आप ही तुमसे प्रीती रखता है, इसलिए कि तुमने मुझसे प्रीती रखी है, और यह भी प्रतीती की है कि मैं पिता की ओर से निकल आया, मैं पिता से निकल कर जगत ने आया हूँ, फिर जगत को छोड़ कर पिता के पास जाता हूँ, उसके चेलों ने कह अब तो तू खोल कर कहता है और कोई दृष्टान्त नहीं कहता। अब हम जान गए कि तू सब कुछ जानता है और तुझे प्रयोजन नहीं कि कोई तुझ से पूछे। इससे हम प्रतीती करते हैं कि तू परमेश्वर से निकला है। यह सुन ईश्व ने उनसे कहा क्या तुम अप्रतीती करते हो। देखो वह घड़ी आती है। बरन आ पहुची कि तुम सब तित्तर बित्तर होकर अपना अपना मार्ग लोगे और मुझे अकेला छोड़ दोगे। तो भी मैं अकेला नहीं क्योंकि पिता मेरे साथ है। मैंने ये बाते तुम से इसलिए कही हैं कि तुम्हें मुझ में शांती मिले। संसार में तुम्हें कलेश होता है। परंतु धालस बांधो, मैंने संसार को जीत लिया है।